Hello everyone, this is Vijeta. आज मैं आप लोगों के लिए एक नया चैप्टर लेकर आई हूँ जिसका नाम है ISWARAN THE STORY TELLER। ये चैप्टर CLASS 9 के NCERT के SUPPLEMENTARY READER BOOK MOMENTS का CHAPTER नंबर 3 है। और जैसा कि इस चैप्टर का नाम ही है ISWARAN THE STORY TELLER, तो इसी से आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि ईश्वरन एक कैरेक्टर है जो कि आ, इस चैप्टर का प्रोटैगनिस्ट है, यानी central character of the chapter है। और ये एक स्टोरी टेलर है, यानी एक कहानी बताता है, कहानी सुनाने वाला इंसान है। तो इसमें मेनली दो कैरेक्टर हैं, ईश्वरन और महेंद्र। महेंद्र के लिए ईश्वरन एक कुक की तरह काम करता है, उसके घर के सारे काम करता है और आ, वो महेंद्र को बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरीज सुनाता है। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं स्टोरी को। The story was narrated to Ganesh by a young man, Mahendra by name. Ganesh को यह कहानी एक नौजवान व्यक्ति के द्वारा सुनाई गई जिसका नाम था Mahendra. He was a junior supervisor in a firm which offered on hire supervisors at uh, various types of construction sites. Supervisor यानी पर्यवेक्षक, कंस्ट्रक्शन यानी यहाँ पर है निर्माणाधीन। तो वो uh, महेंद्र जो था वो एक फर्म में जूनियर सुपरवाइज़र था, जिसे हिंदी में कहते हैं कनिष्ठ पर्यवेक्षक या कनिष्ठ निरीक्षक। और जो कि ये एक ऐसा फर्म था जिसमें भिन्न भिन्न प्रकार की निर्माणाधीन साइट्स थी, कंस्ट्रक्शन साइट्स हुआ करती थी, वहाँ पर उसे सुपरवाइज़र की तरह काम करना होता था, जैसे कि factories, bridges, dams and so on. Mahendra's job was to keep an eye on the activity at the work site. Mahendra का काम था कि वो कार्यस्थल पर चलने वाली गतिविधियों पर निगरानी रखे। He had to keep moving from place to place every now and then as ordered by his head office, from a coal mining area to a railway bridge construction site, from there after a few months to a chemical plant which was com- coming up somewhere. तो चूँकि इस तरह का काम उसका था कि उसे हमेशा कंस्ट्रक्शन साइट्स पे रहना पड़ता था, तो उसे हर समय एक स्थान से दूसरे स्थान जाना पड़ता था, जैसा कि उसे उसके हेड ऑफिस यानी उसके मुख्य कार्यालय की ओर से उसे आदेश मिलता था। कोयले की खान वाले क्षेत्र से रेलवे पुल वाली निर्माणाधीन जगहों पर और कुछ वहाँ से कुछ महीनों के बाद एक रासायनिक संयंत्र वाले स्थान पर जो कि किसी स्थान पर बनने वाली थी, वहाँ जाना पड़ता था। केमिकल प्लांट यानी रासायनिक संयंत्र। He was a bachelor, वो कुंवारा था। बैचलर यानी कुंवारा था, उसकी शादी नहीं हुई थी। His his needs were simple and he was able to adjust himself to all kinds of odd conditions, whether it was an ill-equipped circuit house or a makeshift canvas in the middle of the stone quarry. Uh, ill-equipped यानी बुरी सुविधाओं वाला and uh, stone quarry यानी पत्थरों की खान। तो उसकी ज़रूरतें बहुत कम थी। उस his needs were simple, उसकी ज़रूरतें बहुत ही साधारण सी थी, बहुत कम थी और वह स्वयं को हर एक परिस्थिति में ढाल सकता था, एडजस्ट कर सकता था अपने आप को, चाहे वो इल इक्विप्ड सर्किट हाउस हो यानी बुरी सुविधाओं वाला सर्किट हाउस हो, या फिर स्टोन क्वेरी यानी पत्थरों के खान के बीच अस्थायी त्रिपाल का तंबू हो, मेकशिफ्ट कैनवस कैनवस यानी जो कपड़े का जो तंबू होता है, तिरपाल का तंबू वो। But one asset he had was his cook ISWARAN. लेकिन उसके पास एक मूल्यवान वस्तु थी, वो था उसका cook ISWARAN. The cook was quite attached to Mahendra and followed him uncomplainingly wherever he was posted. जो उसका कुक था यानी उसका जो रसोइया था, वो उसको महेंद्र से काफ़ी लगाव था और जहाँ जहाँ उसको स्थानांतरित किया जाता, जहाँ जहाँ उसे भेजा जाता, उसको पोस्ट किया जाता, वहाँ वहाँ वो बिना किसी शिकायत के उसके पीछे पीछे चल पड़ता था। He cooked for Mahendra, washed his clothes and chatted away with his master at night. वो महेंद्रा के लिए खाना पकाता था, उसके कपड़े धोता था और उससे रात को बातें किया करता था। He could weave out endless stories and anecdotes on various subjects. Anecdotes यानी किस्से। और उसकी एक खासियत थी, ISWARAN की एक खासियत थी कि वो विभिन्न विषयों पर अनंत कहानियाँ और किस्से गढ़ सकता था।
ISWARAN also had an amaz- amazing capacity to produce vegetables and cooking ingredients seemingly out of nowhere in the middle of a desolate landscape with no shops visible for miles around. यहाँ अमेजिंग यानी अद्भुत, इंग्रेडिएंट्स यानी यहाँ पे आ, खाने की सामग्री, डेजोलेट यानी सुनसान एंड लैंडस्केप यानी परिदृश्य। सो, ISWARAN के पास एक अद्भुत क्षमता थी, एक अद्भुत उसको कहेंगे उसका स्किल था कि वो सुनसान स्थान पर भी, डेजोलेट यानी सुनसान स्थान पर भी जहाँ मीलों तक कोई दुकान ना दिखे वैसी स्थानों पर भी वो पता नहीं कहाँ से सब्जियाँ और खाना पकाने का सामान, इंग्रेडिएंट्स, सब्जियाँ और खाना पकाने का सामान उत्पन्न कर लेता था। He would miraculously conjure up the most delicious dishes made with fresh vegetables within an hour of arriving at a zinc seat shelter at the new workplace. Miraculously यानी जादुई तरीके से, कंज्योर अप यानी प्रकट कर देना, तो वो आ, जादुई तरीके से नए कार्यस्थल पर जहाँ पर जस्ते की चादर से बनी छत के आश्रय में पहुँचने के लगभग एक घंटे के अंदर ही ताज़ी सब्जियों से बना सर्वश्रेष्ठ स्वादिष्ट व्यंजन प्रकट कर देता था। ये किसकी और एक खूबी मिली। ये कैरेक्टर स्केच में आप लोगों को हेल्प करेगा कि ISWARAN का जहाँ कैरेक्टर स्केच की बात आएगी तो सबसे पहला तो हम लोगों ने अभी तक ये जाना कि उसके अंदर ये खासियत थी कि बहुत अच्छा स्टोरी टेलर था, बहुत अच्छा एंटरटेनर था, उसके पास अमेजिंग कैपेसिटी थी आ, खाना आ, कहीं से भी खाना सब्ज़ी या फिर खाने का सामान जुगाड़ करना और एक घंटे के अंदर डिलीशियस खाना तैयार कर देना। आगे बढ़ते हैं। Mahendra would be up early in the morning and leave for work after breakfast, carrying some prepared food with him. Mahendra प्रातः जल्दी उठ जाता और नाश्ता करने के बाद अपने साथ कुछ पका हुआ भोजन लेकर काम के लिए निकल जाता। मीनवाइल, मीनवाइल यानी इस दौरान, इस दौरान। Meanwhile ISWARAN would tidy up the shed, wash the clothes and have a leisurely bath, pouring several buckets of water over his head, muttering a prayer all the while. यहाँ पे मीनवाइल मतलब तो मैंने बता दिया, इस दौरान, मटरिंग यानी बुदबुदाना। इस दौरान जैसे ही महेंद्रा ऑफिस के लिए निकल जाता, अपने काम के लिए निकल जाता, तो इस दौरान ईश्वरन वो छप्पर को साफ़ सुथरा करता, कपड़े धोता और अपने सिर पर पानी की बहुत ढेर सारी बाल्टियाँ उड़ेल कर आराम से नहाता। <clears throat> सॉरी। और पूरे समय वो प्रार्थना धीरे धीरे बुदबुदाता रहता। It would be lunch time by then. और इतना सब करने में दोपहर के भोजन का वक्त हो जाता। After eating he would read for a while before dozing off. खाना खाने के बाद वो थोड़ी देर के लिए पढ़ता और before dozing off, dozing off यानी सोना, झपकी लेना, यानी सोने के पहले थोड़ी देर वो पढ़ता। <coughs> सॉरी, आफ्टर ईटिंग, सॉरी ये तो हो चुका था। The book was usually some popular Tamil thriller running to hundreds of pages. और ये जो बुक वो पढ़ता था वो यूजुअली जो पुस्तक होती थी वो आ, कई सैकड़ों पन्नों की होती थी और तमिल की रो, रोमांचक उपन्यास हुआ करती थी ये किताबें जो भी वो पढ़ना पसंद करता था। Its imaginative descriptions and narrative flourishes would hold ISWARAN in thrall. Description यानी वर्णन और नैरेटिव यानी कथात्मक। और जो ये कहानियाँ पढ़ता था उसकी कला, उसका कलात्मक वर्णन और रचनात्मक ढंग ईश्वरन को रोमांच में बांधे रखता था। इंथ्रॉल यानी रोमांच। His own descriptions were greatly influenced by the Tamil authors that he read. और ये जो पढ़ता था ये उसके खुद के विवरण भी उन तमिल लेखकों से बहुत अधिक प्रभावित होते थे जो वो अक्सर पढ़ा करता था। When he was narrating even the smallest of incidents, he would try to work in suspense and surprise ending into the account. और जब कभी वो छोटी सी छोटी घटना का भी वर्णन करता तो वो कोशिश करता कि रहस्य पैदा किया जाए और वर्णन से आश्चर्यजनक अंत में डाला जाए, यानी जो उसका एंड हो वो आश्चर्यजनक हो। वो इस तरह से स्टोरीज़ को प्रेजेंट करता था। तो ये एक और क्वालिटी हमें मिल गई कि स्टोरीज़ को वो इस तरह से नरेट करता कि ताकि जो सुनने वाला है वो बंध जाए, वो सिर्फ उसी को सुने, यानी इंटरेस्ट बनाता था अपनी स्टोरी में, वो रोमांच बनाता था, सस्पेंस क्रिएट करता था ताकि सुनने वाला बंध जाए उसके स्टोरी से। For example, instead of saying that he had come across an uprooted tree on the highway, he would say with eyebrows suitably arched and hands held out in a dramatic gesture, The road was deserted and I was alone. उदाहरण के लिए अगर उसे ये कहना होता कि उसने रोड पर एक उखड़ा हुआ पेड़ देखा, तो वो आँखों को, भौं को, आँखों के भौं को यानी आईब्रोज को उचित रूप से आर्क्ड, आर्क्ड यानी चापाकार, मतलब गोल एकदम, जैसे हम लोग भौं को चढ़ाते हैं तो कैसे वो गोल हो जाती है, बिल्कुल वैसे ही चढ़ाकर और बिल्कुल गोल वैसे ही कर कर एक्साइटेड होकर और हाथों को नाटकीय अंदाज से बढ़ा कर कहता कि रोड जो था वो डेजर्टेड था, यानी सुनसान था, रोड में कोई भी नहीं था और I was alone and I was alone, मैं अकेला था। Suddenly I spotted something that looked like an enormous bushy beast lying sprawled across the road. Enormous, enormous यानी विशाल, बहुत बड़ा, स्प्राउल्ड यानी पूरा पसरा हुआ, जो कि पूरे तरह से फैल गया हो। तो वो कहता है कि अचानक मैंने एक चीज़ देखी जो कि एनॉर्मस थी, यानी विशाल थी, झाड़ीदार जानवर की तरह दिख रही थी, ठीक है, और जो कि सड़क पर पूरी तरह से फैल गई थी। स्प्राउल्ड यानी वो सड़क पर पूरी तरह से पसर गया था या फैल गया था। It was half I was half inclined to turn and go back. Inclined यानी इच्छुक, मैं इच्छुक था कि मैं वहाँ से मुड़ जाऊँ और वापस चला जाऊँ। But as I came closer, I saw that it was a fallen tree with its dry branches spread out. लेकिन जैसे ही मैं उसके पास गया तो मैंने देखा कि ये गिरा हुआ पेड़ था और इसके ब्रांचेस जो थे ये चारों तरफ फैले हुए थे। ब्रांचेस यानी इसकी जो टहनियाँ थी ये चारों तरफ फैली हुई थी। Mahendra would stretch himself back in in his canvas chair and listen to his Ishwar listen to his ISWARAN's tales uncritically. Mahendra अब अपने आप को वापस कैनवस की कुर्सी पर पीछे की ओर फैला लेता और ईश्वरन की कहानियों को बिना किसी आलोचना, अनक्रिटिकली यानी बगैर आलोचना के, बिना किसी आलोचना के सुनने लग जाता। तो यहाँ एक और हमें इसकी खूबी मिली कि वो आ, बहुत ही रुचि कर बनाते हुए अपने कहानियों को प्रेजेंट करता। सिंपल सी भी चीज़ है, जैसे कि यहाँ पे मैंने हमने देखा कि एक पेड़ था जो कि रोड पर फैला हुआ था, वो एक लाइन में कह सकता था, लेकिन उसमें भी उसने सस्पेंस क्रिएट किया और ये बताने की कोशिश की, ये आ, मन में जो सुनने वाला है उसके मन में ये डालने की कोशिश की कि आगे क्या होने वाला है, यानी सुनने वाले का जो अटेंशन है उसको ग्रैब कैसे करें, ये ईश्वरन को आता था। आगे पढ़ते हैं। The place I come from is famous for timber. Timber यानी इमारती लकड़ी, जिसे इमारतें बनती हैं उसे कहते हैं टिम्बर। तो ईश्वरन यहाँ कहता है जिस स्थान से मैं आया हूँ वो इमारती लकड़ी के लिए प्रसिद्ध है। ईश्वरन वुड बिगिन। अब ईश्वरन स्टार्ट करता है। There is a richly wood forest, wooded forest all around. वहाँ सब ओर एक घना जंगल है। The logs are hauled on to the lorries by elephants. Haul on यानी यहाँ ऑन छूट गया, हॉल ऑन यानी लादना। सो so, जो लकड़ियाँ होती थी, जो लकड़ियों के लट्ठे होते थे, वो गाड़ियों में हाथियों के द्वारा लादे जाते थे। There are huge well fed beasts. वे विशाल जानवर हैं और उन्हें अच्छी तरह खिलाया जाता था। When they turn wild, even the most experienced Mahavat is not able to control them. अगर वो जंगली, अगर हिंसक हो जाते थे, वो जंगली जानवर जो थे वो अगर हिंसक हो जाते तो उन सबसे ज़्यादा अनुभवी महावत भी उन्हें नियंत्रित करने में असमर्थ होता था। After this prologue, Iswaran would launch into an elaborate anecdote involving an elephant. Prologue यानी प्रस्तावना, जो जब हम किसी चीज़ को स्टार्ट करते हैं तो उससे पहले जो हम लोग छोटा सा डिस्क्रिप्शन देते हैं दैट इज़ प्रोलॉग यानी प्रस्तावना। तो ये छोटा सा डिस्क्रिप्शन जो दे दिया ईश्वरन ने कि वो ऐसे जगह से आता था जहाँ पर इमारती लकड़ियाँ मिलती थी और उन लकड़ियों को हाथियों के द्वारा गाड़ियों में लादा जाता था और इस तरह के जानवर जो ह्यूज वेल फेड बीस्ट थे, अगर वो जानवर थोड़े से हिंसक हो जाते तो उनको कंट्रोल करना इम्पॉसिबल हो जाता। तो ये प्रस्तावना थी, स्टोरी बताने से पहले ये प्रस्तावना थी और इसके बाद वो एलाबोरेट यानी विस्तृत रूप में अब एक कहानी सुनाने के लिए आरंभ करता, जिसमें जो कि जिस कहानी में एलिफेंट था, ठीक है, हाथी था।
One day a tusker escaped from the timber. Sorry. One day a tusker escaped from the timber yard and began to roam about, stamping on bushes, tearing up wild creepers and breaking branches at will. Tusker यानी यहाँ हाथी है, तो here we get a synonym of elephant, that is tusker. तो एक दिन एक हाथी इमारती लकड़ी के गोदाम से भाग निकला और वो झाड़ियों को कुचलते हुए, जंगली बेलों को उखाड़ते हुए, शाखाओं को मनमाने तरीके से तोड़ते हुए इधर उधर भटकने लगा। You know, sir, how an elephant behaves when it goes mad? ISWARAN would get so caught up in the excitement of his own story that he would get up from the floor and jump about, stamping his feet in emulation of the mad elephant. Emulation यानी नकल। अब वो अपनी ही स्टोरी में आ, लीन हो जाता या एंटर कर जाता और एक्साइटेड होते हुए वो पूछता महेंद्रा से, तुम जानते हो श्रीमान जी, एक हाथी कैसे व्यवहार करता है जब वह पागल हो जाता है? अब ISWARAN अपनी ही कहानी में इतना ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता, इतना ज़्यादा उत्तेजना में जकड़ जाता कि वो उठता, फर्श से उठकर अपने पैरों को पटकता और पागल हाथी की नकल करते हुए इधर उधर कूदता फिरता। यानी एक और हमें उसका कैरेक्टर स्केच में एक और पॉइंट मिल जाता है यहाँ पे कि वो अपनी ही स्टोरी को इस तरह से बताने की कोशिश करता, इस तरह से वर्णन करने की कोशिश करता कि सुनने वाले को ऑडियो विजुअल जैसा सीन मिले। यानी सुन तो रहा है सामने वाला उसकी स्टोरी, वो देख भी पाए, उसका एक्साइटमेंट लेवल और बढ़ जाए, वो जो भी वो गेस्चर फॉलो कर रहा है, जो भी गेस्चर वो दिखाना चाह रहा है सामने वाले को, वो देख के सुनने वाले की इच्छा, सुनने वाले की रुचि को वो कैप्चर कर सके। आगे बढ़ते हैं। The elephant reached the outskirts of our town, breaking the fences down like matchsticks. He would continue. Outskirts यानी बाहरी इलाके। अब ISWARAN एक कहानी को आगे बढ़ाते हुए कहता है कि हाथी हमारे शहर के बाहरी इलाके में पहुंच गया और ब्रेकिंग द फेंसेस, फेंसेस यानी बाड़े, बाड़े को वो तोड़ता हुआ, ऐसे तोड़ता जैसे कि मैच स्टिक्स हो, माचिस हो। ही वुड कंटिन्यू, इसके बाद वो आगे बढ़ता है, इस तरह से वो कहते हुए आगे बढ़ता है।
It came into the main road and smashed all the stores selling fruits, mud pots and clothes. Smashed यानी नष्ट कर देना, नष्ट किया या तोड़ा। तो जब वो मेन रोड पे आता है, सॉरी हाथी जब मेन रोड पे आता है, मुख्य सड़क पर आया, तो वो फल, मिट्टी और कपड़े बेचने वाली सारी दुकानें उसने तोड़ दी। People ran helter skelter in panic. लोग भय से इधर उधर भागे, हेल्टर स्केल्टर यानी इधर उधर। और the elephant now entered a room, sorry school ground where the children were playing, breaking through the brick wall. अब एलिफेंट एक स्कूल की दीवार को तोड़कर, जो कि ईंटों की थी, वो स्कूल की दीवार को तोड़कर स्कूल में के मैदान में दाखिल हुआ, जहां बच्चे खेल रहे थे। All the boys ran into the classroom and shut the door tight. सारे बच्चे कक्षा में, कक्षा के कमरों की तरफ भागे और दरवाजे को सख्ती से बंद कर लिया। The beast grunted, grunted यानी चिंघाड़ा, and wandered about, pulling out the football goal post, tearing down the volleyball net, kicking and flattening the drum kept for water and uprooting the shrubs. उसके बाद जानवर ने चिंघाड़ मारी। ग्रंटेड यानी चिंघाड़ना। एलिफेंट जो था वो ग्रंट करता है, यानी वो बहुत ज़ोर से चिंघाड़ता है, और आप लोगों ने तो सुना, सुना ही होगा एलिफेंट को चिंघाड़ते हुए कितना भयावह होता है। और वो ज़ोर से वहाँ पे हाथी जो था वो ज़ोर से चिंघाड़ा और चारों तरफ घूमने लगा, और कभी वो फुटबॉल के गोल पोस्ट को खींचकर फाड़ देता, कभी वॉलीबॉल के नेट को फाड़ देता, कभी पानी के लिए रखे हुए ड्रम को लाते मारता हुआ उसे पिचका देता, यानी उसे चपटा कर देता या रौंद देता, और झाड़ियों को उखाड़ता हुआ इधर उधर वो घूमने लगा। Meanwhile, all the teachers has cli- had climbed up to the terrace of the school building. From there, they helplessly watched the depredation of the elephant. इस दौरान जितने भी टीचर्स थे वो टेरेस पे यानी छत पर, विद्यालय की छत पर चढ़ चुके थे, और जहाँ से वे असहाय होकर हाथी के जो विनाश, जो हाथी कर रहा था उसे देख रहे थे। डेप्रेडेशन यानी विनाश, विनाश को देख रहे थे। There was not a soul below on the ground.
ग्राउंड पर यानी मैदान में नीचे एक भी आत्मा नहीं थी, यानी कोई भी नीचे मैदान में नहीं था। The streets were empty as if the inhabitants of the entire town had suddenly disappeared. जो स्ट्रीट्स थे, जो रोड्स थे, वो पूरे तरह से खाली थी, जैसा कि समुद्र, सॉरी, संपूर्ण शहर के निवासी अचानक से गायब हो गए थे। इनहेबिटेंट्स यानी निवासी। I was studying in the junior class at that time and was watching the whole drama from the rooftop. मैं उस समय छोटी कक्षा में पढ़ रहा था और छत से सारा नाटक देख रहा था, ऐसा ISWARAN ने कहा। I don't know what came over me suddenly. I grabbed a cane from the hands of one of the teachers and ran down the stairs into the open. पता नहीं मेरे मन में क्या आया, मैं अचानक से अपने मेरे जो अध्यापक थे उनके हाथों से एक छड़ी छीन ली। ग्रैब यानी छीनना, ग्रैब्ड यानी यहाँ पर आ, इसका पास फॉर्म है। तो वो कहता है, ISWARAN कहता है कि मैंने अपने टीचर के हाथ से जो छड़ी थी उनके पास, उनको उसको छीना और सीढ़ियों से होता हुआ नीचे मैदान में ओपन में आ गया। The elephant grunted and menacingly swung a branch of a tree which it held in its trunk. Menacingly यानी डरावने ढंग से। इस जो हाथी था वो ज़ोर से गुर्राया और ग्रंट यानी गुर्राया, और वो ज़ोर से गुर्राया और जैसे वो धमकी देते हुए यानी डरावने ढंग से, डराने के, के डराने के लिए वो उस पेड़ की शाखा को ज़ोर से हिलाया जिसने, जिसके, जिसको उसने अपने ट्रंक में पकड़ रखा था, अपने सूंड में पकड़ रखा था। It stamped its feet, kicking up a lot of mud of dust. उसने अपने पैर को पट पटका और बहुत सारी मिट्टी और धूल को ऊपर उड़ाया। It looked frightening. अब ये बहुत ज़्यादा भयावह दिख रहा था, बहुत ज़्यादा डरावना लग रहा था। लेकिन but I moved slowly towards it. मैं धीरे से उसके सामने की ओर बढ़ा। स्टिक इन हैंड, हाथ में छड़ी लिए हुए। People were watching the scene hypnotized from nearby house tops. Hypnotized यानी सम्मोहित। जो लोग ऊपर थे, अपने अपने छतों पर थे, वो इस दृश्य को सम्मोहित होकर देख रहे थे। The elephant looked at me red eyed, ready to rush towards me.
एलिफेंट मेरी तरफ लाल आँखों से देखा और मेरी तरफ दौड़ने के लिए वो तैयार था। It lifted its trunk and trumpeted loudly. Trumpeted यानी चिंघाड़ा। उसने अपना सूंड उठाया और ज़ोर से चिंघाड़ा। At the mo- at that moment, I moved forward and mustering all my force, waked the, its third toenail on the quick. या मस्टरिंग यानी इकट्ठा करते हुए, वेक्ड यानी ज़ोर से मारना। और इस मोमेंट पे जैसे ही हाथी ने अपना सूंड उठाया और ज़ोर से चिंघाड़ा, इसी क्षण अपनी पूरी शक्ति को इकट्ठा करते हुए मैं आगे बढ़ा और इसके तीसरे टखने के नाखून पर तेज़ी से, जितना ज़ोर से मैं प्रहार कर सकता था उतने ज़ोर से मैंने प्रहार किया। The beast looked stunned for a moment, then it uh, shivered from, then it shivered, sorry, अ नहीं होगा, then it shivered from head to foot and collapsed. ये जो बीस्ट था, ये जो जानवर था, एक क्षण के लिए हक्का बक्का रह गया और फिर वह सिर से पैर तक कांपने लगा एंड कोलैप्स्ड यानी बेहोश होकर गिर गया। At this point, ISWARAN would leave the story unfinished and get up mumbling. <laughs> अब इस पॉइंट पर, इस बिंदु पर ईश्वरन कहानी को अधूरा छोड़ देता, अधूरा छोड़ा और बड़बड़ाते हुए, मम्बलिंग यानी बड़बड़ाते हुए उठ गया। I will be back after lighting the gas and warming up the dinner. मैं गैस को जलाने और रात का खाना गर्म करने के बाद वापस आ जाऊंगा। अब महेंद्रा वो बीच में बेचारा लटक जाता है कि आधी ही स्टोरी उसने सुनाई, उसके बाद क्या हुआ। Mahendra, who had been listening with rapt attention, would be hanging, would be left hanging. Rapt यानी मगन, तन्मय, जो कि मगन होकर उस कहानी को, उस महेंद्रा उस कहानी को मगन होकर सुन रहा था, वो अब बीच में लटका हुआ अपने आप को पाया। Uh, when he returned, ISWARAN would not pick up the thread of the story right away. जब ईश्वरन वापस आया तो ईश्वरन ने कहानी को उसी जगह से सीधे आरंभ नहीं किया जहां उसने छोड़ा था। Mahendra would have to remind him that conclusion was pending. अब महेंद्रा को उसे रिमाइंड कराना पड़ता, उसे याद दिलाना पड़ता कि इसका एंडिंग अभी बाकी है।
Well, a veterinary doctor was summoned to revive the animal. ISWARAN would shrug casually. Two days later, it was led away by its mahout to the jungle. ISWARAN अब आ, कंधे को उचकाता है, श्रग यानी कंधे को उचकाते हुए कहता है कि आ, अच्छा हाँ आ, कि एक वेटरनरी डॉक्टर यानी एक पशु चिकित्सक, एक पशु चिकित्सक को बुलाया गया, समन्ड यानी बुलाया गया, और ईश्वरन सॉरी और दो दिन के बाद उसे महावत के द्वारा जंगल ले जाया गया। Well, how did you manage to do it, ISWARAN? How did you bring down the beast? अब महेंद्रा इस पे पूछता है कि ठीक है, पर ईश्वरन तुम इसे कैसे कर सके? तुमने ब्रिंग डाउन यानी काबू में करना या गिराना। How did you bring down the beast? तुमने उस जानवर को कैसे काबू में किया या कैसे गिराया? It was something to do with a Japanese art, I think, sir. Karate और jujitsu it is called. अब ईश्वरन इस पे आंसर करता है कि इसका कुछ ना कुछ संबंध जापानी कला से है, ऐसा मैं सोचता हूँ श्रीमान जी। इसे कराटे या जू जित्सु भी कहते हैं। I had read about it, मैंने इसके बारे में कहीं पढ़ा था। It temporarily paralyzes the nervous system, you see. Paralyze यानी शिथिल करना या सुन्न करना, यानी कि वो जो तीसरे टो नेल पे जो हर्ट किया था उसने हाथी को, ये एक ट्रिक था जो कि एक अ, जो कि अस्थायी रूप से, टेम्पररीली यानी अस्थायी रूप से स्नायु तंत्र को यानी नर्वस सिस्टम को पैरालाइज कर देती है, शिथिल कर देती है, सुन्न कर देती है। Not a day passed without ISWARAN recounting some story packed with adventure, horror or suspense. कोई भी एक दिन ऐसा नहीं बीतता था जब ईश्वरन ने कोई ना कोई ऐसी कहानी ना सुनाई हो जो कि जो कि साहसिक भय और रहस्य से भरी हुई ना हो। Whether the story was credible or not, Mahendra would en- Mahendra uh, enjoyed listening to it because of the inimitable way in which it was told. यहाँ रिकाउंटिंग मतलब होता है वर्णन करना, यानी यहाँ पे इसका अर्थ है सुनाना। Sorry I forgot to tell you. ISWARAN भले ही उसकी स्टोरी जो हो विश्वसनीय, क्रेडिबल यानी विश्वसनीय हो या ना हो, लेकिन उसके सुनने में उसे बड़ा आनंद आता। क्यों? क्योंकि उसकी जो, उसका जो सुनाने का तरीका था वो ऐसा था जिसकी नकल ना की जा सके, यानी इनएमिटेबल, जिसकी नकल ना की जा सके, यानी उसके जो सुनाने का तरीका था वो बहुत ही वास्तविक लगता था, इसलिए महेंद्रा को उसकी कहानी सुनना बहुत पसंद था। ISWARAN seemed to more than make up uh, for the absence of a TV in Mahendra's living quarters. Mahendra रहने के कमरों में uh, ईश्वरन महेंद्रा के रहने के कमरों में ईश्वरन टेलीविज़न की अनुपस्थिति की बहुत ज़्यादा भरपाई करता था, ऐसा लगता है। One morning, when Mahendra was having breakfast, ISWARAN asked, Can I make something special for dinner tonight, sir? अब एक दिन की बात है, सुबह सुबह जब महेंद्रा नाश्ता कर रहा था तो ईश्वरन ने पूछा, सर क्या मैं आज कुछ रात के खाने में कुछ विशेष पका सकता हूँ, कुछ स्पेशल पका सकता हूँ? After all, today is an auspicious day. According to the tradition, we prepare various delicacies to feed the spirits of our ancestors today. After all, ये एक ऑस्पिशियस डे है। ऑस्पिशियस यानी शुभ। ये एक शुभ दिन है। आज का दिन जो है वो एक शुभ दिन है, क्योंकि ट्रेडिशंस के अनुसार, परंपरा के अनुसार हम आज के दिन कई ढेर सारी डेलिकेसीज यानी स्वादिष्ट भोजन स्वादिष्ट भोजन बनाते हैं, स्वादिष्ट व्यंजन तैयार करते हैं ताकि हम अपने एंसेस्टर्स यानी पूर्वजों की आत्मा को, पूर्वजों की आत्मा को आज वो वेरियस डेलिकेसीज यानी स्वादिष्ट व्यंजन, स्वादिष्ट भोजन खिला सकें। That night Mahendra enjoyed the most delicious dinner and complimented ISWARAN on his culinary skills. Complimented यानी प्रशंसा। उस रात को महेंद्रा ने सबसे स्वादिष्ट भोजन का आनंद उठाया और ईश्वरन को उसके क्यूलिनरी स्किल, क्यूलिनरी स्किल यानी होता है पाक कला, उसके पाक कला के लिए यानी खाना बनाने की जो कला है उस पाक कला के लिए उसकी प्रशंसा की। He seemed very pleased but unexpectedly launched into a most garish account involving the supernatural. Unexpectedly यानी आशा के विपरीत, गैरिश यानी भड़कीला। लेकिन uh, ये खाना खाने के बाद वो बहुत प्रसन्न दिखाई दिया, लेकिन आशा के विपरीत, अनएक्सपेक्टेडली यानी आशा के विपरीत वो सुपरनैचुरल यानी अलौकिक शक्ति, सुपरनैचुरल अलौकिक शक्तियों के बारे में भड़कीले रूप से जब वो वर्णन करना शुरू कर दिया, वो यानी ईश्वरन।
You know sir, this entire factory area we are occupying was once a burial ground. Burial ground यानी कब्रिस्तान, ऑक्यूपाई यानी आधित्य, आधिपत्य में करना। ही स्टार्टेड, तो वो स्टार्ट करता है, वो कहता है कि आप जानते हैं सर, ये जो संपूर्ण फैक्ट्री का क्षेत्र जिसे हमने घेर रखा है या हमने आधिपत्य कर रखा, अपने आधिपत्य में कर रखा है, ये कभी कब्रिस्तान होता था। Mahendra was jerked out of the pleasant reverie he had drifted into after the satisfying meal. अब महेंद्रा जो है वो इतना स्वादिष्ट भोजन करने के बाद एक झटके से उस सुखद स्वप्न से बाहर निकल गया। I knew on the first day itself when I saw a human skull lying on the path. मुझे तो पहले दिन ही स्वतः ही मालूम हो गया था कि जब मैंने एक मानव की खोपड़ी को, ह्यूमन स्कल यानी एक मानव की खोपड़ी को रास्ते में पड़े हुए देखा। Even now I come across a number of skulls and bones, ISWARAN continued. आज भी मैं आ, कितने ही खोपड़ियों और कितने ही हड्डियों को मैं देखता हूँ, मिल उनसे मेरी आ, क्या कहें उसको, उन चीज़ों को मैं रास्ते में पड़ा हुआ देखता हूँ। He went on to narrate how he sometimes, how he sometimes of ghost, how he saw sometimes of ghosts at night. अब वो नरेट करना जारी करता है, यानी वर्णन करना जारी रखा और कैसे उसे कभी-कभी रात को भूत दिखाई देते हैं। I am not fri- I am not easily frightened by these things sir. मैं इन चीज़ों से आसानी से भयभीत नहीं होता sir. I am a brave fellow. मैं एक बहादुर व्यक्ति हूँ। But one horrible ghost of a woman which appears off and on at midnight during the full moon. लेकिन एक औरत का भयानक भूत जो पूर्णिमा की आधी रात को कभी-कभी दिखाई देता है, it is an ugly creature with matted hair and shrivelled face like a skeleton holding a fetus in its arms. Matted यानी उलझा हुआ, श्रिवल्ड यानी सिकड़ा हुआ। वो कहता है कि ये एक भद्दा जीव है, एक अगली क्रीचर है जिसके उलझे हुए बाल हैं और उसका फेस जो है वो श्रिवल्ड है यानी सिकुड़ा हुआ है, जस्ट लाइक अ स्केलेटन यानी एक कंकाल की तरह है, और उसके हाथों में वो एक भ्रूण पकड़ा हुआ होता है, फीटस, फीटस पकड़ा हुआ होता है।
Mahendra shivered at the description and interrupted rather sharply. Mahendra इस विवरण से, इस डिस्क्रिप्शन से कांप गया, शिवर्ड यानी कांप गया, और इंटरप्ट करता है यानी उस, उसे बीच में ही दखलंदाजी करते हुए रोकता है, शार्पली बड़े ही कड़े शब्दों में वो उसे रोकता है, काफ़ी तेज़ी से उसने दखलंदाजी की। उसने कहा ही you are a crazy, you are crazy ISWARAN, तुम पागल हो ISWARAN. There are no such things as as ghosts और स्पिरिट्स, भूतों और आत्माओं जैसी कोई चीज़ नहीं होती। यह it is all a figment of your imagination, ये तुम्हारे मन का एक भ्रम है, फिगमेंट है, ये तुम्हारे कल्पना का एक भ्रम है। Get your digestive system examined, जाओ अपनी पाचन प्रणाली का जांच करवाओ। And maybe your head as well, और हो सके तो अपने सिर की भी। You are talking nonsense, तुम बकवास कर रहे हो। इस तरह से महेंद्रा ने उसे कड़े शब्दों में उसे डांट दिया। He left the room and retired for the night, expecting ISWARAN to sulk for a couple of days. But the next morning he was surprised to find the cook as cheerful and talkative as ever. Talkative यानी बातूनी। अब इतना डांटने के बाद उसने कमरे को छोड़ दिया, यानी महेंद्रा जो है वो कमरे को छोड़ दिया और रात को सोने पर सोने के लिए चला गया, इस आशा में कि ईश्वरन कपल ऑफ डेज यानी कुछ दिनों तक नाराज़ रहेगा। अ, अगली सुबह, लेकिन अगली सुबह वो सरप्राइज्ड हो जाता है ये देखकर कि रसोईया हमेशा की तरह जैसा वो चेयरफुल था यानी जैसा वो प्रसन्न रहता था, जैसा वो टॉकेटिव था यानी बातूनी था, वैसा आज भी है। From that day on Mahendra for all his brave talk went to bed with a certain unease. Unease यानी बेचैनी। और उस दिन के बाद से महेंद्रा अपनी बहादुरी की बातों के बावजूद जब भी वो सोने जाता तो अपने बिस्तर पर कुछ अनईज यानी बेचैनी के साथ सोने जाता। Every night he peered into the darkness outside through the window next to his bed, trying to make sure that there was no movement of dark shapes in the vicinity. Every night वो, एवरी नाइट हर रात को वो झांकता, पियर यानी झांकता। एवरी नाइट प्रत्येक रात को वो अपने बिस्तर के साथ वाली खिड़की में से अंधेरे में झांक कर देखता और यह सुनिश्चित करने का प्रयास करता कि बाहर यानी आसपास, विसिनिटी यानी आसपास नज़दीक में कहीं भी कोई घनी आकृति या कोई गतिविधि तो नहीं है। But he could not see a sea of dark, he could only see a sea of darkness with the twinkling lights of the factory miles away. लेकिन उसे रात में टिमटिमाते तारों की रोशनी और मीलों तक अथाह समुद्र जैसा अंधेरा ही दिखता था। He had always liked to admire the milk white landscape of full moon nights. Landscape यानी प्राकृतिक दृश्य या परिदृश्य यहाँ कह सकते हैं हम लोग। उसे पूर्णिमा की रातों की प्राकृतिक दृश्य की दूध जैसी सफ़ेदी की प्रशंसा करना हमेशा अच्छा लगता था। But after hearing Iswaran's story of female ghost, avoided he avoided looking out of window altogether when the moon was full. लेकिन जब से वो ईश्वरन की वो फीमेल भूत वाली कहानी सुनी थी उसने, उसके बाद से जब भी फुल मून होता यानी पूर्णिमा होती तो वह अपनी खिड़की से बाहर झांकने से भी परहेज़ करता था, यानी वो वो बात उसके दिमाग में बैठ गई थी। <clears throat> One night, Mahendra was woken up from his sleep by a low moan close to his window. यहाँ his होगा, his window. Uh, moan, moan यानी कराह, विलाप। तो एक दिन की बात है, एक रात की बात है, महेंद्रा अपनी खिड़की के करीब एक हल्की सी कराहट की आवाज़ सुनकर उठ गया, एक हल्के से विलाप की आवाज़ सुनकर उठ गया। At first he put it down to a cat prowling around for the for mice. Prowling यानी शिकार की खोज। पहले तो उसने ये सोचकर छोड़ दिया कि कोई बिल्ली अपने शिकार यानी चूहों को ढूंढ रही है। But the sound was too guttural for a cat. Guttural यानी कंठ से उच्चारण किया हुआ। लेकिन आवाज़ इतनी अधिक गले से निकलती हुई लग रही थी, इतनी अधिक गले से यानी कंठ से उच्चारित की हुई लग रही थी कि वो बिल्ली की होनी मुश्किल थी। He resisted the curiosity to look out lest he should behold a sight which, which would stop his heart. अब वो उसने बाहर झांकने की अपनी उत्सुकता को रोका। बाहर वो देखना चाहता था, लेकिन उसकी जो उत्सुकता थी उसने उस उत्सुकता को रोका, क्योंकि वो डर रहा था कि कहीं ऐसा ना हो कि उसकी जगह उसकी नज़र एक ऐसे दृश्य पर पड़ जाए जो उसके दिल की धड़कन को रोक दे। यानी वो किसी भी भयावह चीज़ को देखने से डर रहा था, इसलिए वो अपनी उत्सुकता को रोकने की कोशिश कर रहा था। But the wailing became louder and less feline. लेकिन जो वेलिंग थी, वेलिंग यानी कराहने की आवाज़ थी, वो अब और भी लाउडर होती गई, यानी कराहने की आवाज़ और ज़्यादा तेज़ होती गई और बिल्ली जैसी कम कम लगने लगी। ऐसा नहीं लग रहा था कि वो बिल्ली की आवाज़ है। He could not resist the temptation any more. वो अपने उत्सुकता को, अपने टेम्पटेशन को नहीं रोक पाया और lowering himself to the level of windowsill, he looked out at the white sheet of the moonlight outside. और अपने आप को खिड़की के दहलीज तक झुकाकर उसने बाहर की चांदनी में, बाहर की चांदनी की सफ़ेद चादर को देखा। There, not too far away, was a dark cloudy form clutching a bundle. Mahendra broke into a cold sweat and fell back on the pillow, panting. Clutching यानी पकड़े हुए, पैंटिंग यानी हाँफते हुए। और वो क्या देखता है, ज़्यादा दूर नहीं, वहाँ एक काली सी धुंधली सी आकृति है जो कि एक छोटे से बंडल को पकड़े हुए थी। अब महेंद्रा को ठंडा पसीना आ जाता है और वो हाँफते हुए, पैंटिंग यानी हाँफते हुए वापस तकिए पर गिर जाता है। As he gradually recovered from the ghastly experience, he began to reason with himself and finally concluded that it must have been some sort of auto-suggestion, some trick that his subconscious mind had played on him. जब धीरे-धीरे वह उस भूतहा अनुभव से उभरा, जब वो भूतिया अनुभव से बाहर निकला तो उसने अपने आप को तर्क देना आरंभ कर दिया कि और आखिरकार इस निष्कर्ष पर पहुंचा, इस कंक्लूजन पर पहुंचा कि यह किसी प्रकार का स्वतः सुझाव यानी भ्रम है या ऐसी चाल है जो कि उसके अवचेतन मन ने, जो, जो कि उसके सबकॉन्शियस माइंड ने उसके साथ खेली है। By the time he had got up in the morning, had a bath and come out to have his breakfast, the horror of the previous night had faded from his memory. अब उस समय तक नेक्स्ट डे हो जाता है, सुबह हो जाता है और सॉरी सुबह हो जाती है और जब वो सुबह उठता है तो वो, वो आ, उठता है, स्नान करता है और नाश्ता करने के लिए बाहर आता है और पिछली रात की का जो डर है, उसकी जो स्मरण शक्ति थी उसने उसमें वो धुंधला हो चुका था। ISWARAN greeted him at the door with his lunch packet and his bag. ISWARAN ने उसका दरवाजे पर स्वागत किया और उसके लंच पैकेट और उसके थैले को उसको पकड़ाया।
Uh, just as Mahendra was stepping out, Ishwaran grinned and said, Sir, remember the other day when I was telling you about the female ghost with a fetus in its arms? Uh, you were so angry with me for imagining things. अब वो ISWARAN जैसे ही महेंद्रा बाहर निकल रहा होता, उस समय ISWARAN मूर्खतापूर्ण तरीके से दांत निकालकर, ग्रिन यानी दांत निकालकर हंसा और कहा, सर उस दिन को याद कीजिए जब मैं आपको अपने हाथों में एक भ्रूण लिए हुए एक स्त्री भूत के बारे में बता रहा था, तो आप मुझसे ऐसी चीज़ों की कल्पना करने की वजह से बहुत ज़्यादा नाराज़ थे। Well, you saw her yourself at last night. खैर, आपने पिछली रात उसे स्वयं ही देख लिया। I came running hearing the sound of moaning that was coming for your, from your room. मैं कराहने की आवाज़ सुनकर दौड़ता हुआ आपके कमरे में आया, जो कि, क्योंकि ये आवाज़ आपके कमरे से आ रही थी। A chill went down Mahendra's spine. He did not wait for Ishwaran to complete his sentence. He hurried away to his office and handed in his papers, resolving to leave the haunted place the very next day. Resolving यानी निश्चय करना, हॉन्टेड यानी भूतहा। एक महेंद्र की रीढ़ की हड्डी में एक कपकपी सी दौड़ गई और उसने ISWARAN के वाक्य को पूरा होने का इंतज़ार नहीं किया। वो जल्दी से अपने दफ्तर गया और अपने कागज़ सौंपे, क्योंकि उसने निश्चय कर लिया था कि उसे उस भूतहा स्थान को अगले ही दिन छोड़ना था। तो यहाँ पे ये स्टोरी ख़त्म हो जाती है। आ, इस स्टोरी में ISWARAN ने एक घास्टली एक्सपीरियंस को महेंद्रा को शेयर कर दिया और महेंद्रा एक रात को उस चीज़ को, उस घासली एक्सपीरियंस को खुद फील करता है। आई थिंक मेरे हिसाब से अगर ये कहा जाए तो uh, ये कुछ इस तरह का हो सकता है कि ISWARAN uh, उसके डांटने की वजह से बहुत ज़्यादा हर्ट हुआ हो, क्योंकि वो तो हमेशा स्टोरीज़ को, कहानियों को गढ़ कर उसे सुनाता था महेंद्रा को, और महेंद्रा कभी भी उस, उसकी स्टोरीज़ को आ, काटता नहीं था, कभी भी उसके स्टोरीज़ को क्वेश्चन नहीं करता था। लेकिन ये जो घासली एक्सपीरियंस, जो भूतिया भूतिया कहानी ISWARAN ने महेंद्रा को सुनाई, तब महेंद्रा ने उसे बड़े ही गुस्से में, उसे बड़े ही कड़े शब्दों में उसे डांट दिया। तो ये चीज़ ईश्वरन डाइजेस्ट नहीं कर पाया और पूर्णिमा के दिन हो सकता है कि वो घासली जो रूप, जो भूतहा रूप महेंद्रा ने देखा, वो ईश्वरन ही हो, ताकि वो महेंद्र को जवाब दे सके, चाहे ताकि वो महेंद्र के वर्ड्स को आ, काट सके, उसे वही चीज़ वापस कह सके। ये कुछ इस तरह से हुआ होगा, क्योंकि आई डोंट बिलीव कि इस तरह का कुछ आज की डेट में प्रेजेंट हो। So whatever it is, it was just a story. So if you like my the explanation of my story, so please like this and share it to others, those who need it, and subscribe my channel for further videos. Thank you.